इस मॉड्यूल में हम Systematic Sampling के तरीके पे बात करेंगे। Systematic Sampling पे बात करने से पहले मैं आपको एक गुजारिश कर दूं कि बहुत सारी किताबों में आप देखेंगे कि Systematic Sampling को लोग रैंडम सैम्पलिंग के साथ अलाइन करते हैं, उसी के साथ क्लब करते हैं और ग्रुप करते हैं। लेकिन आपको चंद किताबें ऐसी भी मिल सकती हैं जिनमें Systematic Sampling को नॉन रैंडम सैम्पलिंग के साथ जोड़ के पढ़ा जाता है। मैं आप पे ये फ़र्क थोड़ा सा वाज़े कर दूंगा कि दोनों तरह के लोग जो इसको रैंडम सैंपल समझते हैं और कुछ लोग जो इसको रैंडम सैम्पलिंग नहीं समझते, उनके जहन में क्या लॉजिक है इस बात का, क्या रीज़न है। तो ये प्रोसीजर एक्सप्लेन करके तो फिर मैं आपको अगर ये बात बताऊंगा तो ये बेहतर समझ आएगी। पहले हम सिंपल ये देख लेते हैं कि Systematic Sampling होती क्या है। अब मेरे पास पॉपुलेशन का डाटा मौजूद है और मेरे पास पॉपुलेशन का एग्जैक्ट नंबर भी मौजूद है। Let's say कि मेरे पास असातिज़ा इकराम का डाटा है और मेरे पास उसमें मुझे पता है कि टोटल पॉपुलेशन let's say hundred की है और हंड्रेड में से मैंने तकरीबन पच्चीस लोगों को सिलेक्ट करना है। तो इसका मतलब है मुझे पॉपुलेशन साइज भी पता है और मुझे सैंपल साइज भी मैंने डिटरमिन कर रखा है। तो अगर मैं इसका प्रोसीजर ये करूं कि मैं एक इंटरवल कैलकुलेट कर लूं और उस इंटरवल पे लोगों को सिलेक्ट करता जाऊं। आसान मिसाल के तौर पे अगर मैं समझानी हो बात तो सामने जो स्लाइड पे आ रही है इसको आपको समझना आसान होगा। आप देखिए कि ऊपर वाली रो में बारह लोगों के इमेज से बने हुए हैं, बारह आइकॉन से बने हुए हैं। इसका मतलब है ये अगर मेरी पॉपुलेशन में टोटल बारह लोग हैं और मैंने ये फैसला किया है कि मैंने इनमें से तीन लोगों को अपने सैंपल में शामिल करना है, तो उसका तरीका क्या होगा कि मैं बारह को तीन पे डिवाइड कर देता हूँ, या चार लोग स्लाइड में नज़र आ रहे हैं कि चार लोग लेने हैं, तो मैं इसका मतलब है सैंपल अगर चार का है और टोटल पॉपुलेशन बारह है तो मैं बारह को चार पे तकसीम कर दूं तो इसका मतलब है तीन मेरा इंटरवल है। पॉपुलेशन में से हर तीसरा बंदा अगर मैं सिलेक्ट करता जाऊं तो मेरे पास चार लोग मुकम्मल हो जाएंगे अपने सैंपल में। इसको आप पढ़ते हैं तो हमने यूं लिखा हुआ है कि आप केथ इंडिविजुअल, के का मतलब यहाँ क्या है, एनथ है, जैसे एन नंबर, कितनवा बंदा, बारह में से अगर मैंने चार लोग निकालने हैं तो हर तीसरा, तो इस, इस मेरे इस केस में के की वैल्यू तीन आ गई है कि हर तीसरा शख्स मैं सेलेक्ट करूं तो मैं चार लोग निकाल लूंगा अपने सैंपल के लिए। तो मैंने यूं किया कि एक क्लास है, स्टूडेंट्स हैं जिसमें बारह स्टूडेंट्स से मैंने तीन स्टूडेंट्स लेने हैं, तो मैं जाके पहले क्लास में रजिस्टर उठाता हूं उनका हाजिरी का, और उसमें से बारह लोग जो हैं जो उस लिस्ट में लिखे हुए हैं उनको उनके रोल नंबर के लिहाज से मैं तरतीब दे देता हूँ ताकि मेरी तरफ से कोई बायसनेस ना हो। जिस तरतीब में वो रजिस्टर में रोल नंबर वाइज लिखे थे उसी तरह मैंने उनको रहने दिया, अपने सामने उस रजिस्टर को रख लिया। चार लोग लेने हैं तो बारह को चार पे तकसीम किया, तीन आंसर आ गया, हर तीसरा बंदा मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अच्छा, अब इसमें प्रॉब्लम क्या है कि तीसरा तो लेना है, मैं शुरू कहाँ से करूँ? मैं चाहूँ तो पहले से भी शुरू कर सकता हूँ, पहले बंदे को सिलेक्ट करूँ, उसके बाद दूसरा तीसरा छोड़ दूं और चौथे को सिलेक्ट कर लूं, चौथे के बाद फिर दो छोड़ दूं और सातवें को सिलेक्ट कर लूं। इसका मतलब है अगर मैं पहली सिलेक्शन फर्स्ट इंडिविजुअल को करूं, रोल नंबर वन को करूं, तो फिर मेरे पास जो लोग आएंगे वो फर्क होंगे, चार लोग। लेकिन अगर मैं अपना स्टार्टिंग पॉइंट पहले इंडिविजुअल से ना रखूं, जैसे कि स्लाइड में नजर आ रहा है, मैं पहले दूसरे नंबर वाले को सिलेक्ट कर लेता हूं और फिर दूसरे के बाद दो छोड़ के तीसरा, फिर दो छोड़ के तीसरा, तो अब मेरे पास जो लोग सैंपल में आ जाएंगे वो दो, पाँच, आठ और ग्यारह है। अगर मैंने पहले से शुरू स्टार्टिंग पॉइंट पहले इंडिविजुअल को रखा होता, रोल नंबर वन को, तो मेरे पास और लोग आते। अब मैंने टू को रखा है तो मेरे पास और लोग आ गए। मेरी पहली जो चॉइस है कि मैंने स्टार्ट कहां से करना है, इंटरवल तो तय हो गया कि हर तीसरा, लेकिन हर तीसरे के लिए जहां से आप स्टार्ट करते हैं उससे आगे लोग बदल जाते हैं, कौन कौन मुंतखब होने हैं। इसके अंदर क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट की चॉइस रिसर्चर के पास होती है, तो इसके नतीजे में एक एलिमेंट ऑफ बायस रहने का चांस रहता है, क्योंकि पहला आपने रैंडमली नहीं लिया, पहला आपने अपनी मर्जी से स्टार्ट कर लिया है अगर, तो फिर आपने इक्वल अपॉर्चुनिटी का प्रिंसिपल वायलेट कर दिया। इस वजह से बहुत से लोग इसको नॉन प्रोबेबिलिटी या नॉन रैंडम सैम्पलिंग का तरीका कहते हैं, जबकि जो इसको कहते हैं कि ये रैंडम सैम्पलिंग है तो उनकी राय ये है कि आप सिर्फ पहले की चॉइस, स्टार्टिंग पॉइंट की चॉइस आपके पास है। आपने एक दफ़ा ये फैसला कर लिया कि मैंने नंबर टू से स्टार्ट लेना है, तो फिर अगले आपकी चॉइस नहीं है, फिर वो एक सिस्टम के तहत सेलेक्ट होते चले जाएंगे। इसलिए उनका ख्याल है कि ये रैंडम है। मैं अपनी ज़ाती राय आपसे शेयर कर सकता हूँ कि मैं इसको रैंडम सैम्पलिंग दो तीन वजूहात से नहीं समझता, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग आप पे बाइंडिंग नहीं है। आप अपनी समझ के मुताबिक फैसला कर सकते हैं कि ये कौन सी कैटेगरी ऑफ सैम्पलिंग में फॉल करता है। जब मैंने एक प्री डिटरमिन्ड इंटरवल भी निकाल लिया, अब एक ये एक और बात है जो मैं आपसे जिक्र करने लगा हूँ। देखिए, मैंने पहले से तय कर लिया ना कि हर तीसरा, तो दरमियान में जो दो आते हैं उनको तो इक्वल अपॉर्चुनिटी मैंने नहीं दी सिलेक्शन की, तो फिर दूसरी बात भी वायलेट हो जाती है कि हर इंडिविजुअल के पास रैंडम सैम्पलिंग में इक्वल अपॉर्चुनिटी ऑफ सिलेक्शन होती है, तो वो बात भी एक तरह से कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है कि जब मैंने प्रोसेस शुरू करने से पहले ही एक इंटरवल तय कर लिया, और ये जहन में रखिए कि इंटरवल कितना होगा इस बात का फैसला आपके सैंपल साइज से हो जाता है। पॉपुलेशन मुझे पता है बारह है, अगर मैंने बारह में से तीन लेने होते तो पहले ही तय हो जाता कि हर चौथा, एवरी फोर्थ, तो इंटरवल तय हो गया। जो एवरी फोर्थ हो जाएगा तो दरमियान वाले तीन जो है उनका चांस तो ख़त्म हो गया। अगर मैंने चार लोग सेलेक्ट करने हैं तो इंटरवल बना थ्री का, तो दरमियान में जो दो आ रहे हैं, पहले के बाद चौथा ले रहा हूँ या दूसरे के बाद पांचवा ले रहा हूँ, तो दरमियान में जो दो लोग आए हैं उनको क्या इक्वल अपॉर्चुनिटी ऑफ सिलेक्शन मिली या मेरे इंटरवल के डिटरमिन करने के साथ ही वो अपॉर्चुनिटी ख़त्म हो गई। इन वजूहात से लोग इसको कभी रैंडम सैम्पलिंग और कभी नॉन रैंडम सैम्पलिंग का हिस्सा समझते हैं, लेकिन एनीवे ये दोनों में से किसी में भी शामिल करें, ये आपकी चॉइस है, आपकी अंडरस्टैंडिंग है। लेकिन अहम बात यह है कि Systematic Sampling का प्रोसीजर ये है कि आप पॉपुलेशन जब आपको पूरी पता हो कितनी है, सैंपल साइज आपने फैसला कर लिया है कि कितना चाहिए, आप पॉपुलेशन को सैंपल साइज से डिवाइड करते हैं तो इंटरवल निकल आता है, और फिर आप उस इंटरवल को फॉलो करते हुए अपनी पॉपुलेशन में से अपना सैंपल ड्रॉ कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप इसको Systematic Sampling कहते हैं। इसमें पॉपुलेशन की जो ऑर्डर है या ऑर्गेनाइजेशन है वो क्योंकि मैटर करती है तो उसके तरीके मुख्तलिफ तरह से बनाए हुए हैं लोगों ने। आप रोल नंबर वाइज लोगों को तरतीब से लिख लेते हैं या उनके नामों को अल्फ़ाबेटिकली तरतीब दे लेते हैं। ये तमाम आप उनको रोल नंबर से लिख लें या उनके नामों को अल्फ़ाबेटिकली तरतीब दे के उनको पॉपुलेशन में लिस्ट कर लें। इन तमाम या इस तरह के और प्रोसीजर का मकसद सिर्फ एक है कि आपका जो एलिमेंट ऑफ बायसनेस है वो कम हो जाए, यानी आपकी चॉइस पे लोगों की पोजीशनिंग ना हो बल्कि वो किसी सिस्टम के तहत हो, ताकि आपकी जो अपनी बायसनेस है या आपकी अपनी जो प्रेफरेंस है वो आपके सैम्पलिंग के प्रोसेस पे असरअंदाज ना हो सकती हो। तो इस प्रोसीजर को जब आप फॉलो करते हैं तो आप कहते हैं कि आपने Systematic Sampling की। सिस्टमेटिक रैंडम, रैंडम मैं बार बार ब्रैकेट में इसलिए लिख रहा हूँ कि मुझे खुद भी यकीन नहीं कि ये रैंडम प्रोसीजर में आता है या नहीं आता है।